हेलो बच्चों, कैसे उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। आज की क्लास आपकी पिक्टोरियल ग्राफ की है। यहाँ पर आपको जो ग्राफ होगा वो पिक्चर की फॉर्म में ग्राफ आपको दिया जाएगा और इस ग्राफ से आपको जानकारी निकालनी है और जानकारी निकालकर फिर जो भी वो आंसर आपसे पूछेगा वही आंसर आपको देने हैं उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। इस ग्राफ से हमें सारी जानकारी निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे आने वाले सारे अपडेट आप तक मिलते रहे। और इसके बाद मैं आपको होमवर्क के लिए कुछ क्वेश्चन दूंगा जिसके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने होंगे। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, नीचे दी गई सूचना को ध्यान से पढ़िए और प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। यहाँ पर महीने दिए गए हैं मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और इधर बेचे गए केलों की संख्या दी गई है। और साथ ही आपको बताया कि ये जो एक पिक्चर है ये पिक्चर पांच दर्जन केलों को शो करती है। तो दिए गए महीनों के अंतर्गत बेचे गए केलों की कुल कितनी संख्या होगी। तो सबसे पहले आपको देखो कुछ महीने दिए गए हैं, इन महीने में कितने केले बेचे हमें ये बताना है। तो यहाँ पे गिन लीजिए, ये जो आपको यहाँ पे चित्र दिया गया है इस चित्र को गिन लीजिए कितने हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three. तो टोटल जो यहाँ पर आपको तेईस आकृति दी गई है, तो यहाँ पर तेईस आकृति दी गई है और ये एक आकृति पांच दर्जन के बराबर है। तो अगर यहाँ पे हम कुल दर्जन की संख्या निकालें तो इन महीनों में जो कुल दर्जन बिके वो तेईस इंटू पांच होंगे। तेईस की एक पांच से गुणा करेंगे तो ये एक सौ पंद्रह दर्जन यहाँ पर केलों की संख्या आ जाएगी। लेकिन हमसे यहाँ पे दर्जन में नहीं, कुल केलों की संख्या पूछी है, दर्जन में नहीं पूछी। तो आपको पता है बच्चे, एक दर्जन जो होता है, एक दर्जन में आपकी क्वांटिटी होती है बारह, एक दर्जन में आपके बारह केले होते हैं। तो एक सौ पंद्रह की बारह से गुणा करेंगे और बारह से गुणा करने पर हमें मिलेगा तेरह सौ अस्सी। तो इन टोटल महीने में तेरह सौ अस्सी केले बेचे गए। क्लियर बच्चों? प्रश्न संख्या दो देखिए, इस प्रश्न में भी आपको कुछ जानकारी दी गई है, इसके अनुसार आपको उत्तर बताना है। यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया गया है, इस ग्राफ में आपको इंग्लिश, गणित, विज्ञान, सामाजिक और हिंदी के नंबर दिए गए हैं और जबकि पूरा पेपर जो है वो आपका सौ नंबर का है। आपसे पूछा गया है कि श्याम के विज्ञान में प्रतिशत अंक कितने हैं, विज्ञान में कितने प्रतिशत अंक आएंगे हमें ये बताना है। तो सबसे पहले आपको देखना विज्ञान वाली लाइन देखनी है और विज्ञान वाली लाइन पे आपको मार्क करना है कि नंबर कितने आए, क्योंकि यहाँ पे दिया है विभिन्न विषयों के प्राप्तांक। तो विज्ञान में इसको अस्सी नंबर मिले हैं, लेकिन यहाँ पे प्रतिशत पूछा है किस में से मिले हैं, सौ में से। तो हम क्या करेंगे, अस्सी बटे सौ कर देंगे और इंटू सौ, सौ से सौ कट जाएगा तो इसको अस्सी प्रतिशत नंबर मिले हैं। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर। कभी भी सौ में से नंबर हमें दिए जाएं तो वो उतना ही प्रतिशत होता है जितना कि नंबर। अगला प्रश्न देखिएगा, यहाँ पर आपको बताया गया नीचे दिए गए आरेख में वर्ष, इधर वर्ष दिया गया है और दूसरा इसमें लगाए गए पेड़ों की संख्या है। आपसे प्रश्न में पूछा गया दो हज़ार पाँच तथा दो हज़ार सात में लगाए गए पेड़ों की कुल संख्या कितनी है। तो दो हज़ार पाँच देख लीजिए कहाँ पे ये है, दो हज़ार पाँच में कितने पेड़ लगाए गए, दो सौ पचास। तो दो हज़ार पाँच में पेड़ों की जो संख्या थी वो दो सौ पचास थी। और दो हज़ार सात में जो पेड़ों की संख्या है दो हज़ार सात आपका ये है जहां पे कितनी है पचास। तो दो हज़ार सात में आपके यहाँ पर जो है पचास पेड़ लगाए गए। टोटल अगर हम देखें तो कुल कितने पेड़ लगाए, दो सौ पचास और पचास आपका तीन सौ, तो टोटल जो पेड़ है वो तीन सौ लगाए गए। ऑप्शन नंबर वन आपका राइट आंसर।
अगला प्रश्न देखिएगा, इस आलेख से आपको जानकारी निकालनी है। आलेख से ज्ञात कीजिए कि 20 में से कम, 20 से कम प्राप्त वाले विद्यार्थी कितने, 20 से कम। तो देखो 5 से 10 वाले 5 है, 10 से 15 वाले आपके 10 हैं और 15 से 20 वाले आपके 20 विद्यार्थी हैं। और क्योंकि आप 20 से कम बताया गया तो 20 से कम आपके इधर के ही, तो यहाँ पे 10 से 15 वाले 5 विद्यार्थी, 10 से 15 वाले आपके 10 विद्यार्थी थे और फिर 15 से 20 वाले आपके 20 विद्यार्थी थे। 20 से कम वाले हमें बताने थे तो 10 5 15 और 20 आपका हो गया 35। तो टोटल जो है 35 विद्यार्थी है जिन बच्चों के 20 से कम नंबर आए हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक स्कूल की लाइब्रेरी में विभिन्न विषयों पर उपलब्ध पुस्तकों के निम्न ग्राफ दिखाई दिए गए हैं। यहाँ पर एक पुस्तक जो है वो 10 पुस्तक के बराबर है, तो कितने विषयों पर 50 से अधिक पुस्तक है हमें ये बताना है। 50 से अधिक, तो एक पुस्तक आपकी 10 के बराबर आ रही है, तो मतलब 5 पुस्तक आपकी 50 के बराबर हो गई और हमें बताना है 50 से अधिक। तो ऐसे सब्जेक्ट ढूंढने हैं जहाँ पे 5 से ज़्यादा चित्र दिए गए हैं। तो यहाँ पर भी 5 से ज़्यादा है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ से 5 से कम है, इसको नहीं लेंगे, इसको नहीं। तो कितने सब्जेक्ट हुए, 1 2 और 3। तो यहाँ पे 3 सब्जेक्टों में 50 से अधिक पुस्तकें हैं। ऑप्शन नंबर आपका 2 राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखिएगा, चित्रलेख में एक विद्यार्थी के छात्रों द्वारा प्रयोग किए गए यातायात के विभिन्न साधनों को दर्शाता है। यहाँ पर एक इंसान 50 छात्र के बराबर दिखाई दे रहा है, कितने प्रतिशत छात्रों ने स्कूल बस का उपयोग किया? तो अगर हम स्कूल की बस की बात करें तो स्कूल बस में यहाँ पे कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, तो स्कूल बस में टोटल 6 छात्र हैं। और अगर हम गिने टोटल, क्योंकि हमें परसेंटेज बताना है, तो परसेंटेज बताने के लिए जितने बस, अगर बस का पूछा है तो बस ऊपर लिखेंगे बस वाले स्टूडेंट को और नीचे लिखेंगे कुल स्टूडेंट। तो कुल स्टूडेंट कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 6 15। तो टोटल स्टूडेंट है आपके 15। हमें परसेंटेज निकालना है तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो 50 के बराबर है 100 के, तो छः इंटू पंद्रह डिवाइड बाई हंड्रेड कर देंगे। यहाँ से इसको काट देंगे, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह और पाँच दूनी दस और जीरो, बीस दूनी चालीस परसेंट बच्चों ने यहाँ पर जो है स्कूल बस का उपयोग करा है। ऑप्शन नंबर 3 आपका राइट आंसर। अगर ये पूछता कितने छात्र गए तब आपको यहाँ पे 50 की जरूरत पड़ती, लेकिन अगर ऐसे पूछा है तो हम डायरेक्ट चित्र से ही निकाल सकते हैं। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार पेपर में पूछे जाते हैं, और ये मैं आपको दे रहा हूँ कुछ क्वेश्चन होमवर्क के लिए, और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि कितने बच्चों के इनके राइट आंसर आए हैं। यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर 1 नोट कीजिए, question number 2, question number 3, question number आपका 4, 5 और 6। तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल जो है 6 और 7, तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल 7 क्वेश्चन दिए हैं जो कि आपको होमवर्क में करना है। अगर आप सीरियस हो और यहाँ तक पहुँच गए हो, वीडियो कभी भी देख रहे हो, तो उसका मतलब आप 100% अपना सिलेक्शन लेना चाहते हो, और सिलेक्शन लेने में मैं आपकी पूरी पूरी मदद करूँगा। बस आप लोग ईमानदारी से तैयारी करिए, मेहनत करिए, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिए, जिससे कि आने वाले सारे अपडेट आप तक पहुँचते रहे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।